चलो दोस्तों शुरू करते हैं Loha yodha सीरीज़ की कॉमिक्स है ये। देखते हैं कैसी लगती है, आगे चलते पढ़ते हैं। अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक करो दोस्तों, ज़रूर सब्सक्राइब भी करो। चलो पढ़ते हैं फिर। राजनगर शहर से बाहर बनी इस खंडरनुमा हवेली का प्रयोग, हवेली का प्रांगण युद्ध का मैदान बना हुआ था। मेरे तीन बोलते तुम चारों को अपने अपने हथियारों से इस पर जान लेना हमला बोल बोल देना है। Ready one two three. Three के साथ ही चल पड़े थे वे हथियार जो किसी की भी जान लेने में सक्षम थे। खच धड़ाक धाएँ खचाक। लेकिन न ना जान गई, न जाने गई उसके और ना उसके शरीर से खून का एक कतरा भी बहा। अरे ये आदमी नहीं हो सकता, ये तो Loha है Loha. चकरा उठी वार करने वालों की खोपड़ियाँ। अगले पल भन्ना उठी। चारों तोप से खुले छूटे गोले की तरह रफ्तार के साथ दीवार से जा टकराए और टकराए भी ऐसे कि फिर न उठ सके। सिर्फ एक ही बार में यह हालत मिट्टी के इन शेरों ने धाराशायी होकर मेरी परख को भी धाराशायी कर दिया। अब मुझे लोहे की ता, Loha की ताकत को परखने के लिए किसी ऐसे आदमी को तलाश करना होगा जो Loha को इसके ईंट का जवाब पत्थर से दे, तभी मुझे पता चलेगा कि मेरा प्रयोग कितना सफल हुआ है। सुबह जो सेहतमंद और सेहत पसंद लोगों के लिए कार्यशील हो ही उठने का एकदम उपयुक्त समय है। 360, 300 और ऐसे उपयुक्त समय का भला yodha कैसे सेहतमंद कहाँ दुरुपयोग करते हैं। मिस्टर ही मैन, घर के कोने में गर्जिश करके तुम अपने आप को तीस मार का समझने लगे। मेरे साथ जिम चलो, वहाँ मैं तुम्हें ऐसी ऐसी वर्जिश करने वालों से मिलवाऊंगी जिनकी कसरतों के सामने तुम पानी भरते नजर आओगे। देखिए देवी जी, हम कहीं नहीं जाना चाहते, हम आप हमें यहीं, अरे यहीं कैसे पोंगा पंडित जी, आइए हमारे साथ। स्नेहा yodha को खींचती चली गई। कुछ ही देर बाद, ये आप हमें कहाँ ले आई? बॉडी डेंजर यानी शरीरों के शरीरों के खजाने में। बताओ यहाँ मौजूद बलशाली शरीर वालों में तुम्हारा शरीर कहाँ ठहरता है? क्या है इन, इनसे तुम्हारा कोई मुकाबला? देखिए हम किसी से मुकाबला करना नहीं चाहते, हम यहाँ से जा रहे हैं। तभी इतनी जल्दी क्या पहलवान, जब आई गए तो थोड़ी गर्जिश करते करके क्यों नहीं जाते? ओ गुरु, सही समय पर आए तुम, तुम हमारे पहलवान को अच्छी गर्जिश करा सकते हो, लेकिन हम। गुरु ने yodha का हाथ थाम लिया। अरे क्यों लड़कियों की तरह शर्मा रहे हो पहलवान, आओ न। बेचारा yodha फंस गया। अब कुछ देर बाद जिम से बाहर निकलेगा तो इसकी सारी हड्डियां कीर्तन कर रही होगी। और गुरु yodha को लेकर पंचिंग मशीन के पास पहुंचा। ये पंचिंग मशीन है यानी मुक्का मारने की मशीन, इस पर यूं मुक्का मारा जाता है। इसी के साथ इस मशीन पर लगा मीटर बताता है कि तुम्हारे मुक्के में कितनी फोर्स है। जैसे मेरे मुक्के की फोर्स 900 है। धाड़ 900 yodha के पंच में तो इतनी फोर्स सात जन्म में भी पैदा नहीं हो सकती। अब तुम्हारी पारी है पहलवान, देखे तुम्हारे मुक्के में कितनी फोर्स है। चल yodha, दिखा अपनी ताकत का पंच। मजबूर हो गया yodha।
उसे पंच करना ही पड़ा। धन। इसी के साथ वहाँ खड़े सभी की आँखें आश्चर्य से गोल होकर चक्कर लगाने लगी। और ऐसा होता भी क्यों नहीं, पंचिंग मशीन की इंडिकेटर सुई लगातार जो चक्कर लगा रही थी। देखिए श्रीमान, हमने कहा था ना कि हमसे कुछ नहीं होगा। इंडिकेटर चक्कर गिननी बन गया। ये मशीन खराब है, आओ हम बुलवर्कर पर जोर आजमाइश करते हैं। बुलवर्कर पर, बुलवर्कर इसे दोनों हाथों से खींचा जाता है ऐसे। तुम भी कोशिश करो यदा शायद तुम इसे खींच सको। हाँ शायद, अरे ये तो टूट गया, कड़ाक। वो एक ही हाथ से इतना खींचा कि बुलवर्कर टूट गया। टूटना ही था, ये बहुत पुराना हो गया ना, कल तो इसे दस साल के लड़के ने पूरा खींच दिया था। खैर छोड़ो इसे, आओ हम वेट लिफ्टिंग ब्लॉक में चले। वेट लिफ्टिंग ब्लॉक, देखो ये मेरे चेले हैं, ये सौ किलो के वजन को हँसी हँसी में उठा लेते हैं और मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि मैं कितना उठा सकता हूँ। ये तीन सौ किलो, गुरु तीन सौ किलो, वाह, इतना मैंने पहले कभी नहीं उठा, मगर अपना सिक्का जमाने के लिए इसे उठाना बहुत ज़रूरी था, ज़रूरी है। गुरु ने पूरी ताकत लगाकर तीन सौ किलो का वजन उठा तो लिया, मगर लड़खड़ा गया। आह, लेकिन वह नीचे और तीन सौ किलो वजन उसके ऊपर गिर पाता। अगले ही पल एक हाथ में गुरु और दूसरे हाथ में तीन सौ किलो वजन, कमाल है, बचिए श्रीमान। अपने द्वारा किए गए कमाल से बेखबर योद्धा, चलिए सन्यासी, अब हम यहाँ से एक पल भी नहीं ठहरेंगे। और अचानक ठहर गया। तू यहाँ से अपने पैरों पर नहीं स्ट्रेचर पर चलकर जाएगा। तूने हमारी इज्जत बिगाड़ कर रख दी और पूछ रहा है कि क्या बिगाड़ा है। तड़, आप नायक ही क्रोधित हो रहे हैं मित्रों, आप हमें क्यों रोक रहे हैं, क्या बिगाड़ा हमने आपका? योद्धा से आ टकराई वह राड, उसके तन बदन में आग बढ़ती चली गई। आपने हम पर आक्रमण करके अच्छा नहीं किया, अब हम आपको छोड़ेंगे नहीं। बहुत नाज है आपको अपने लोहे के डंडे पर, लेकिन अब ये हमारे शरीर पर नहीं आपकी गर्दन पर पड़ेगा। तो अब तो योद्धा ने उसी को अपना हथियार बना लिया। ताड़ धड़। एक पल बाद ही चारों पहलवान जिम पर फर्श चाट रहे थे और योद्धा आदमी है शक्ति का भंडार, सिर्फ नाम का नहीं काम का भी योद्धा है ये। आइए सन्याजी, योद्धा की शक्ति ने सिर्फ सन्या को ही नहीं, एक जोड़ी और जलती हुई आँखों पर आँखें भी योद्धा पर जमी हुई थी, किसी और को भी प्रभावित किया था। बाबा और उसके पहलवानों को धूल चटाने वाला एक गजब की शक्ति का मालिक एकदम ठीक रहेगा मेरे प्रयोग से टकराने के लिए। इसलिए मुझे इस महाबली और अपने प्रयोग को टकराने की तैयारी करनी होगी। ऐसा मुझे तुरंत करना ही होगा। योद्धा यही है, योद्धा इसी की तलाश है मुझे, क्योंकि इसी की शक्ति से मैं अपना उद्देश्य पूरा कर पाऊंगा।
लेकिन इसकी भरपूर शक्ति प्राप्त करने के लिए मुझे थोड़ा सब्र करना पड़ेगा, क्योंकि अदृश्य रूप से अपनी जिन शक्तियों को मैं योद्धा के पीछे लगाऊँगा, वह धीरे धीरे इसकी शक्तियों को ग्रहण करेंगी। धीरे धीरे ये योद्धा को शक्तिवान से शक्तिहीन बनाएँगी। लेकिन मैं सब्र कर सकता हूँ और इस सब्र करने के बीच करना एक और काम भी मेरा वह और वह काम अपनी बहन को तलाश करना। कौन है ये योद्धा का अजनबी दुश्मन? क्योंकि योद्धा की सारी शक्ति जो कि योद्धा की सारी शक्ति छीन लेना चाहता है। और कौन थी उसकी बहन जिसकी उसे तलाश थी? इधर गुरु, सालो वह एक था और तुम तीन फिर भी हार गए, फिर भी हार गए। हम क्या करते गुरु? उसके हाथ बिजली की तरह चलकर घन की तरह हमारे थोबड़ों पर पड़े और हम दो हमें दिन में तारों के साथ साथ चाँद भी दिख गए। इसी के साथ फिर घुमा गुरु के पैर। गुरु के सामने दुश्मन की बड़ाई भाग जाओ यहाँ से। अपने चेलों के मुँह से योद्धा की बड़ाई सुन नहीं सका था, लेकिन मन ही मन खुद भी कायल हो गया था। उसकी नस नस में साधारण शक्ति भरी अपनी ट्रेनिंग के दौरान जापान में एक से एक बढ़कर एक फाइटर ताकतवर देखे, लेकिन उसमें दिखाई दिया वह किसी में नहीं दिखा। उसकी शक्ति साधारण नहीं हो सकती है, ज़रूर किसी न किसी साधारण शक्ति का मालिक है। और मैं इस बात का पता लगा कर ही रहूँगा कि वह साधारण शक्ति क्या है। योजना की चीटियाँ रेंगने लगी थी गुरु के दिमाग में। इन सबसे बेखबर योद्धा जो स्नेहा के साथ वापस लौट रहा था, तुम इतने शक्तिशाली निकलोगे, मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा था। क्या मारा था तुमने गुरु के तीनों पहलवानों को? हमने किसी को नहीं मारा, हमने तो समय का बचाव किया। अरे पलटा तो चीते की भांति चौंकना नज़र आने लगा। बचाओ! वो लंबा चौड़ा यही युवक तो उस श्रीमान का अहित पहुँचाने के लिए उसके पीछे भाग रहा है, लेकिन हम उसका अहित नहीं होने देंगे, हम रोकेंगे उसे। अचानक वहीं गूंजे उस चीख की वजह से चौंक उठा योद्धा। तेज़ी से दौड़कर योद्धा सज्जन तक पहुँचा। बचाओ! चिंता मत कीजिए श्रीमान, हम आ गए आपको बचाने। अब यह दुष्ट युवक युवक अपना बाल भी बाका नहीं। अधम। और फिर जो आश्चर्यजनक नहीं महा आश्चर्यजनक था, वो इतना सकता शक्तिशाली वार अपने संपूर्ण जीवन में हमने आज तक ऐसा वार नहीं सहा। धड़ाक। एक ही बार में योद्धा का यह हाल स्नेहा की आँखों में आश्चर्य के डोरे दौड़ रहे थे, तैर रहे थे, जबकि खुशी की चमक दौड़ रही थी उस सज्जन की आँखों में जो एक पल पहले मदद के लिए चिल्ला रहे थे। जिम में पहलवानों को धूल चटाने वाला यह पहलवान अब लोहा के सामने कुछ पलों में राख फांकता नजर आएगा, और अगर ऐसा हो गया हो जाएगा तो मेरा प्रयोग शत प्रतिशत सफल होगा। है, लेकिन ये लोहा मेरी तरफ क्यों बढ़ रहा? लगता है इसे आदेश की जरूरत है। तुरंत ही उस सज्जन ने अपनी जेब से निकाला ट्रांसमीटर और लोहा वापस मुड़ो, लोहा उस पहलवान की तरफ मुड़ो। अरे तुम इधर ही क्यों बढ़ते आ रहे हो, इधर जाओ उस पहलवान की तरफ। अरे तुम सुन भी रहे हो? धड़ाक धड़ाक। उस जबरदस्त वार ने उसे दूर उछाल दिया था और यह उसके लिए अच्छा ही हुआ था, वरना उसके शरीर का कोई भी हिस्सा लोहे के कदमों के नीचे ट्रांसमीटर की तरह आ सकता था। लोहा के कदमों भी आप सामने अपने आप को संभालते उस सज्जन की तरफ बढ़ रहे थे। लोहा के मस्तिष्क से मेरा कंट्रोल समाप्त हो गया, समाप्त हो गया, लेकिन कैसे? वो एक बार फिर वह मेरी तरफ बढ़ रहा है।
अगर उसे योद्धा ने ना छुड़ाया होता तो। छोड़ देने दुष्ट, क्योंकि जिसे हमने बचाने की सोच ली, मृत्यु भी उसे अपने साथ नहीं ले जा सकती। धम। वो ये क्या कर रहे हो? लोहा में मुझे छोड़ दो, मुझे नहीं मार सकते, मैं तुम्हारा निर्माता हूँ, मैंने तुम्हें नया जीवन दिया, मैं मैं उफ, ये तो कुछ सुन नहीं रहा, अब ये मुझे नहीं छोड़ेगा नहीं छोड़ेगा, लोहा शायद उसे नहीं छोड़ता। इतना कह करने में योद्धा ऐसे हाँफ गया जैसे मीलों लंबी दौड़ लगा कर आया हो। योद्धा ने ताबड़तोड़ उस पर कई बार कर दिया, लेकिन उफ, हमारे इतने शक्तिशाली प्रहार से इसका कुछ नहीं हुआ, हल्की सी पीड़ा का एहसास भी नहीं हुआ। कैसा है मनुष्य? हम ये अचानक हमें क्या हुआ, हमें ऐसा क्यों लग रहा है जैसे हमारी शक्ति क्षीण होती जा रही है? ये क्या हो रहा है हमें? अचानक लोहा के वार ने योद्धा के शरीर में पीड़ा की एक लहर दौड़ा दी। लोहा ने एक बार फिर उस सज्जन को अपना निशाना बनाया। तड़ाक। और योद्धा ने उसे उस सज्जन के पर वार करने का दूसरा अवसर नहीं दिया। उफ, हमें किस हमें फिर अपनी शक्ति क्षीण होती प्रतीत हो रही है। रबड़ के बब्बे की तरह उछलकर दूर जा गिरा लोहा। अब जो योद्धा उसकी तरफ़ बढ़ा तो ठहरो और रुक जाओ नौजवान, लोहा को पीड़ा, डर और जैसी किसी चीज का एहसास नहीं होता, तुम मुझसे नहीं जीत सकते, इसलिए भाग जाओ तुम। आ वो इन सज्जन की हालत बहुत खराब है, इस दुष्ट से निपटने से ज़्यादा जरूरी है इन्हें उपचार के लिए किसी सुरक्षित स्थान पर ले जाना। योद्धा ने लपक कर उस सज्जन को अपनी बाहों में उठा लिया और भाग खड़ा हुआ, लेकिन कुछ ही कदम भाग सके उसके कदम, क्योंकि उन कदमों से मोटी तार आ लिपटी थी जिन्होंने योद्धा को औंधे मुँह गिरने के लिए मजबूर कर दिया था। धड़ाक। और अब वो अगर इस वक्त धकमान गन हमारे पास होता तो मैं इस दुष्ट युवक को अभी परास्त कर देता। योद्धा को बचाना होगा, वरना लोहा नामक वह दरिंदा उसे घुमा घुमा कर मार डालेगा। लेकिन उसे बचाने के लिए मैं क्या करूं? स्नेहा जैसे सोते से जागी हो। जल्दी उसने योद्धा को बचाने का साधन ढूंढ लिया। जरा अपना अंशिया तो दिखाना, ये बचाएगा योद्धा को अगर मेरा निशाना चूक ना गया तो। स्नेह का निशाना चूक ही निकला। धम। तेजी से घूमता योद्धा तार काटने की वजह से धम धड़ाम से दीवार से आ टकराया, लेकिन बला की फुर्ती के साथ संभला। उन घायल श्रीमान को ले जाने के लिए हमें शैतान को रोकना होगा और यह इस्पात की रस्सी से रोकने में हमारी बहुत मदद करेगी। योद्धा ने अपने पैरों को तेजी से आज़ाद किया और लोहा को रोककर साएँ बुरी तरह घायल सज्जन को लेकर भागने में सफल हुआ। अच्छा हुआ कि मैंने अपनी कार ज़्यादा दूर पार्क नहीं की थी। इधर लोहा लोहे को तोड़ चुका था। कार में किसी उपचार स्थल की तरफ चलिए देवी। नहीं, मुझे किसी उपचार की जरूरत नहीं, मैं मैं मार मर रहा हूँ, इसलिए तुम मेरी बात ध्यान से सुनो। मेरा नाम प्रोफेसर प्रशांत वैद्य है। इस देश के उन प्रसिद्ध वैज्ञानिकों में से एक जो देश की सेवा को अपना सब कुछ मानते हैं, तन मन धन से सदा देश की सेवा करने में जुटे रहते हैं। मैं सदा ही देश की भलाई के लिए काम आने वाले आविष्कारों की खोज में लगा रहता था। देश की सेवा करने के लिए जहां मैंने विज्ञान को अपना साधन बनाया, वही मेरा छोटा भाई प्रकाश सेना में भर्ती होकर देश के लिए अपना सब कुछ दाव पर लगाए हुए था। लंबे चौड़े पहाड़ से अपने छोटे भाई प्रकाश से मैं बहुत प्यार करता था। मैंने उसी प्यार पर यह सूचना गाज बनाकर गिरी। पश्चिम सीमा रेखा पर पड़ोसी देश से झड़प में दो सैनिकों प्रकाश वैद और रंजीत की मृत्यु। ओफ नहीं, मेरे ऊपर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा था, लेकिन वह दुख इस बात को नहीं डिगा सकता था कि मेरा भाई मेरा प्रकाश मारा गया। उफ नहीं प्रकाश, तुम मुझे छोड़कर नहीं जा सकता। धीरज रखिए प्रोफेसर साहब, शायद होनी को यही मंजूर था, वरना क्या प्रकाश बहादुरी से लड़ता लड़ता गद्दार रंजीत की बातों में आ जाता और उसके साथ दुश्मन के उस इलाके में पहुँच जाता जहाँ बारूदी सुरंगें बिछी हुई थी। कुदरत का खेल देखे प्रोफेसर साहब, दुश्मनों से मिल चुका हमारा सैनिक रंजीत वैसे तो सिर्फ प्रकाश को ही मौत के जाल में फंसाने गया था, लेकिन खुद भी उसी जाल में फंस गया। प्रकाश के साथ साथ उसके शरीर के परखच्चे भी उड़ गए। अब हम घटनास्थल पर पहुँचे तो हमें पहचानना मुश्किल होगा कि वहाँ पड़े लाशों के टुकड़ों में कौन सा प्रकाश का और कौन सा रंजीत का। खैर, हमने अंदाजे से ही दोनों के शरीर को अलग थलग बांट दिया। ये आपके सामने आपका प्रकाश, आप चाहे तो इसे अंतिम संस्कार के लिए ले जा सकते हैं। अपने भाई के शरीर के टुकड़े लेकर आ गया मैं, लेकिन मैंने उसका अंतिम संस्कार नहीं किया। अपने विज्ञान के बल पर उसे जोड़कर आदमी जैसा बना निर्णय लिया। तू जिंदा होगा प्रकाश, मैं तुझे जिंदा करके दम लूँगा और इस बार तेरा शरीर ऐसा लोहा बना दूँगा जिसे दुश्मन की कोई धार न काट सके। इस संसार के विज्ञान में मृत मनुष्य को जिंदा करना संभव है, लेकिन किसी मर्द के मस्तिष्क को जिंदा रखना बस मैं मस्तिष्क के बल पर अपने भाई को जिंदा करने में जुट गया। जल्दी ही मैं सफल हो गया, मैं सफल हो गया भाई, मेरा भाई जिंदा हो गया। लेकिन शरीर से नहीं, मस्तिष्क से। शरीर को तो उसका अभी भी बेजान था, खून में पीड़ा मुक्त था और जो पहले से मरा हुआ उसे कोई नहीं मार सकता और उसका जिंदा दिमाग मेरे वश में था। वो यानी अपने भाई को आपने लोहा बना दिया, लेकिन अपने आप पर ही हमला क्यों बोल दिया जबकि उसका मस्तिष्क आपके वश में था। खुद मैंने तुम्हें उसे भिड़वाने के लिए उसे अपने पीछे लगाया था। मेरी योजना थी कि मैं भागता हुआ मदद के लिए तुम्हारे पास आऊँगा और तुम मेरी मदद करने के चक्कर में उसे जूझ जाओगे और जब वह तुम्हें हरा देगा तो मैं ट्रांसमिट से उसके मस्तिष्क को फिर कंट्रोल कर लूँगा। लेकिन जो मैंने सोचा था वह ना उसका, वह मेरा ही दुश्मन होगा। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि वो जो दिमाग प्रकाश के शरीर में मैंने आरोपित किया वह प्रकाश का नहीं बल्कि रंजीत का था, और ऐसा उनके शरीर के टुकड़े आपस में मिल जाने के कारण हुआ। एकदम आश्चर्यजनक बातें बता रहे हैं आप। है आश्चर्यजनक किंतु सत्य। इस बार प्रोफेसर वैद के मुँह से शब्द के साथ ढेरों खून भी निकला था। चौंक पड़ा yodha. वो ये तो मृत्यु को प्राप्त हो गए। वो अब क्या करें? वाहन को घर ले चलिए। अब तो हमारे आपकी बहन से विचार विमर्श करके ही कुछ किया जा सकता है। दोनों घर पहुंचे जहां उन्हें मैडम एक्स नहीं उनका पत्र मिला। स्नेहा, मैं बिजनेस के सिलसिले में अफ्रीका जा रही हूँ, जल्दी वापस लौटूंगी। दीदी तुम्हारे लिए विग लेकर आऊंगी। ओ दीदी मेरे लिए एक नई विग लेकर आएगी। ठीक है, विग क्या होता देवी? विग यानी नकली बाल yodha, मुझे नकली बालों का बहुत शौक है। देखो मेरे पास कितनी सारी विग हैं। ओह, तभी हम चकित थे जब हम आपके पास पहली बार मिले, तब आपके बाल सुनहरे थे।
अब मैं ये वाली विग लगाए हुए थी। अब हमको इस लोहा नामक समस्या से आपकी बहन की सलाह के बगैर ही निपटना होगा। वैसे भी योद्धा अपनी लड़ाई अकेले ही लड़ने का आदि है। इस बीच राजनगर में उफ गोलियाँ इसके शरीर से टकरा कर बेकाबू हो जा रही और यह काबू में नहीं आ रहा। इसे ऐसे मारने की कोशिश करना बेकार है। मेरा सेक्वेड बुलाओ। आनंद फानन में गैस सेक्वेड आ पहुँचा और लोहा के आसपास बम पर बम फटने लगे। शाबाश और बम फेंको। घातक नर्व गैस के आगे अपने आप को ज़्यादा देर खड़ा नहीं रख सकता। नर्व गैस के बाउंड्री में लोहा बुरी तरह गिर गया। अब नहीं बचेंगे। खुशी से झूम उठे पुलिसकर्मी नहीं जानते थे कि जो बिना सांस के जी रहा हो गर्व नर्व गैस उसका बाल भी बांका नहीं कर सकती। उफ, गैस का इस पर कोई असर नहीं हो रहा। उफ, कैसे खत्म करें हम इसे? कैसा कोई गोली बारूद कुछ भी तो असर नहीं कर रहा इस पर। तभी अचानक गूंज पड़ उठा वहाँ जैसे ज्वालामुखी फटने का स्वर। हट जाइए सभी, हट जाइए आगे से, हम दरिंदे की मृत्यु का सामान लेकर आ रहे हैं। जिसने सुना वही फिरकने की भांति आवाज़ की दिशा में घुमा और भोज का स्तब्ध सा खड़ा रह गया। सामने का दृश्य ही कुछ ऐसा था। भागो इस तूफ़ान के आगे से हटो, भागो। उधर लोगों ने भागकर रास्ता साफ़ किया। मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा हरे तंगे दर्शन ही देखा। हट जाइए सभी, हट जाइए। वो अद्भुत आश्चर्यजनक, इतना बलवान जैसे साक्षात हनुमान चले आ रहे हो। उधर भागते योद्धा ने ट्राली के सामने जंप लगा दी। अब वर्षों के लट्ठों से भरा यह वाहन सीधा लोहा से टकराएगा और सारे लट गिरकर उसे अपने नीचे दबाकर उसकी कब्र बना देंगे। उसने राहत की एक ऐसी सांस ली जैसे उसे किसी मुसीबत से छुटकारा मिल गया हो। वो फिर वही कमज़ोरी हमारे शरीर से हमारी ऐसे क्षीण हो रही जैसे कोई उसे खींच रहा हो, लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? शायद ये हमारा कोई वहम है। इधर वह बड़ी ट्राली लोहा से टकरा टकरा कर कई टुकड़ों में बिखर गई और लकड़ी के टुकड़े वे तो मुसीबत की तरह लोहा पर बरसने लगे। कुछ ही पलों में सड़क पर लकड़ी के वजनी टुकड़ों का एक बड़ा ढेर नज़र आया। वह ढेर जिसके नीचे दब कर रह गया था लोहा, जो शायद मर गया था या शायद ज़िंदा था। वो नई शक्ति का यह भयानक तूफ़ान तो अभी भी जीवित है। आ इस वार के साथ योद्धा के झबड़े बिछते चले गए। ढकमानगन संभाल लिया उसने। आप कितने भी शक्तिशाली सही श्रीमान लोहा, लेकिन आपकी सारी शक्ति अब ढकमानगन के आगे दम तोड़ती नज़र आएगी और यह बात आपको ढकमानगन के इस वार से पता चल जाएगी। ताड़ दो बलवीरों का ज़बरदस्त टकराव था ये, जिसे आँखें फाड़ देख रहे थे गुरु और उसके साथी। गुरु, उस पहलवान को टक्कर देने वाला भी कोई मिल सकता है, मैंने कभी सपने में नहीं सोचा था। शेर को सवा शेर मिलता ही है बच्चे, लेकिन तू इसे छोड़ और हमारी तरह दीदे फाड़ कर देखता रहे भिंडत को, जिसने वह पहलवान शत प्रतिशत हारता दिखाई दे रहा है।
लोहा के प्रभाव प्रहार से उछला उछल कर गिरे योद्धा ने खड़े होने के साथ ही पासा बदल दिया। पहले आपसे हथियार का कुछ कर, पहले आपके हथियार का कुछ करना पड़ेगा, तभी आपका कुछ हो सकता है। दूसरे क्षण बेहद शक्तिशाली ढंग से किए गए योद्धा के उस वार ने लोहा को उस लारी में जा फेंका और जो दूसरे क्षण स्टार्ट होकर हवा से बात करने लगी। भूम, लोहा वाहन सवई चल पड़ा। ये लारी को कौन स्टार्ट करके ले गया? लारी को स्टार्ट कर भगा ले जाने वाली थी स्नेहा। मैंने ठीक समय पर पहुंचकर लारी में मौजूद लोहा को योद्धा से दूर ले जाने का फैसला कर लिया, वरना योद्धा और लोहा के युद्ध का जाने क्या अंजाम होता। अब इसे ठिकाने लगाकर ही वापस लौटूँगी। इधर योद्धा अपने ऊपर मंडराते खतरे से बेखबर, उफ ये कमजोरी, गुरु गोली मार दो साले को। नहीं बाप नहीं, ऐसे बहादुर की मौत गोली से नहीं बहादुरी से ही होनी चाहिए। हम समझे नहीं गुरु, समझने की जरूरत भी नहीं है, चुपचाप देखते रहो मैं क्या करता हूँ। जिससे निकला डाट डाट ठीक ठीक निशाने पर जा बैठा। इंजेक्शन में भरी बेहोशी की तेज दवा ने तुरंत ही अपना असर दिखाया। इसी के साथ झपट कर योद्धा के पास पहुँच गए गुरु एंड कंपनी। अब क्या करना गुरु, इसे उठा कर ले चलो, मैं एक ऐसी जगह जानता हूँ जहाँ मैं इसे एक बहादुरी की मौत दूँगा। बेहोश होकर योद्धा नीचे आ गया, जो हम इसके मुख्य दुश्मन लोहा के हाथों मिलेगी। लेकिन गुरु कैसे होगा ये, क्या है आपकी योजना? गुरु ने अपनी योजना बताई तो चेलों के चेहरे फूलों से खिल उठे। वाह गुरु वाह, क्या जबरदस्त प्लान है, जवाब नहीं आपका। लेकिन गुरु इसके टक्कर वाले उस दुश्मन को वहां कौन लेकर पहुंचेगा? ये खुद ये खुद अपने दुश्मन को लेकर वहां जाएगा। तुम इसे और इसके हथियार को उठाओ। योद्धा और उसके ढकमानगण को उन पहलवानों ने बड़ी मुश्किल से उठा। वो इतने भारी हथियार को कमबख्त हमेशा अपने हाथ में न जाने कैसे उठाए घूमता रहता है। उधर स्नेहा पीछे लोहा की तोड़फोड़ जारी है, कड़कड़ाक। अब मुझे लारी छोड़नी होगी, लेकिन ऐसे इंतजाम के लिए कि लोहा मरे नहीं तो मरने जैसा तो जरूर हो जाए। और ऐसा इंतजाम करने के लिए सड़क के किनारे लगाया पेड़ काफ़ी काम आएगा। दूसरे क्षण स्नेहा ने स्पीड बढ़ाकर लारी का रुख पेड़ की तरफ कर दिया और अब इससे पहले कि लारी पेड़ से टकराए मुझे इससे कूद जाना चाहिए। लारी से कूदने के बाद स्नेहा तेजी से शहर की तरफ भाग ली। अब मुझे शहर पहुंचकर योद्धा की खबर लेनी होगी। इधर अंत्यत लारी भड़ाक से पेड़ से जा टकराई, भड़ाक। लेकिन इस झटके का उसे असर उसे तब होता है जब उसे पीड़ा का एहसास होता। फलस्वरूप पल भर बाद ही लोहा अपने पैरों पर खड़ा होगा। शहर में पहुँची स्नेहा बुरी तरह परेशान थी। योद्धा कहाँ गया, कहीं वह किसी मुसीबत में तो नहीं फंस गया? उस पर आई मुसीबत क्या होगी, मुझे उसे तलाश करना होगा। स्नेहा योद्धा की चिंता में घुली जा रही थी। इधर लोहा ने शहर में आकर हाहाकारी ढंग से प्रवेश किया। भागो वरना ये शैतान हमें मार डालेगा। लोग भाग खड़े हुए।
लेकिन जब लोहा के सामने सीना ठोक कर आ खड़ा हुआ, लेकिन वह लोहा लोहा के हम एक बार फिर हैं तुम्हारे सामने दुष्ट, अब तुम्हारे हर गुनाह का पूरा हिसाब के पूरा हिसाब होगा। अपने परम दुश्मन को देखकर लोहा की आँखों में नफरत का घोर ज्वालामुखी दधक उठा। चिंगाड़ कर अपने दुश्मन का लोहा ने अपने दुश्मन पर लोहा ने प्रहार किया। धड़ाक! yodha संभल कर भाग खड़ा हुआ। अब ये मेरे पीछे, अब ये मेरे पीछे जरूर आएगा, जो yodha ने सोचा था। लोहा को अपने पीछे लगा yodha जल्दी बाड़ा स्टील फैक्ट्री में पहुँच चुका था। ठीक वही हुआ। क्रोध में अजगर की मानिंद फुफकारता लोहा yodha के पीछे भाग खड़ा हुआ। अंदर क्या कर रहा है बाप, अपना प्लान सफल रहा गुरु। ये संभालिए yodha का फेस मास्क और अब बताइए कि अब क्या करना है। yodha के रूप में तुम इसे अपने पीछे लगाकर यहाँ तक ले आए। अब हमें कुछ नहीं करना, सिर्फ इसका और इसके टक्कर के जोड़ीदार का खेल देखना। आओ। गुरु अपने साथियों के साथ एक बड़ी ओट के पीछे दब गया, पीछे बढ़ गया। ठीक तभी स्टील फैक्ट्री में प्रवेश कर गए लोहा की नज़र yodha पर। उसने देख लिया गुरु अब आएगा मजा। लोहा तक पहुँचने के साथ ही लोहा अपने दिल की भड़ास निकालने में जुट गया। मजा नहीं महामजा आएगा, लेकिन इससे पहले उस पहलवान तक पहुँचने तो दे। yodha पर घन की तरह बरस रहे लोहा के वार, जिन्हें सहने के लिए सिवाय yodha पर भी क्या कर सकता था। लहूहान हो चुका था yodha। आज इस मुद्रा में हम लोहा के वारों का उत्तर दे, दे सकते हैं और ना समय को बचा सकते हैं। लगता आज हमारा अंत लोहा के हाथों ही निश्चिंत है। और उसकी पहल का की हालत गुरु व उसके साथी भरपूर आनंद उठा रहे थे। हाँ, गुरु से न टकराता तो शायद इतनी बुरी मौत न मरता। हाँ, कितना मजा आएगा अब इस लवान के चीथड़े उड़ हवा में उड़ते नजर आएँगे पहलवान के। गुरु एंड पार्टी की इच्छा पूरी होने वाली थी, क्योंकि लोहा युद्ध yodha पर आखिरी वार करने जा रहा था, किंतु उस दुर्घटना से पहले yodha शिकंजे से आज़ाद हो गया। खट! गुरु और उसके साथियों का उछल जाना लाजमी था। yodha शिकंजे से आज़ाद हो गया। किसने उसे आज़ाद किया? उसने, उस छोकरी ने। पकड़ लो इस, इसे, यह बचकर नहीं जानी चाहिए। गुरु के साथ स्नेहा की परछाई को भी नहीं छू, छू पाए। बिजली हूं मैं, हाथ लगाओगे तो ऐसे ही करंट मारूँगी। धड़ाक। इधर yodha ने लोहा के वारों को अपने हाथों पर रोक लिया था और लगा दी पूरी ताकत। बाहुबल में हम तुम्हें कदापि भी जीत नहीं होने देंगे दुष्ट। आप फिर वही कमजोरी। एक पल के लिए अपनी कमजोरी की तरफ yodha का ध्यान गया, बस वही पल yodha पर बहुत भारी पड़ा। धड़ाक। इस बार राकेट सा बना yodha प्रेशर प्लाक में जा गिरा। वो जितना यह घातक होता जा रहा है उतना इसे समाप्त करना कठिन होता जा रहा है, लेकिन इसे समाप्त नहीं किया जा गया तो भयंकर विनाश मचा देगा। लेकिन हमें इसे समाप्त करने के लिए क्या करें? संभलता yodha बेख्याली में उस लीवर से टकरा गया। उसकी हल्की सी ठेस से ऑन हुआ लीवर ने प्रेशर मशीन को चला दिया। अगले पल yodha की बाहें बाँछें खिल गई। यह तांत्रिक उपकरण लोहा की समाप्ति का कारण बन सकता है, लेकिन फिलहाल इसका बंद रहना ही ठीक रहेगा।
यह अब वह उस समय चालू होगा जब यह दरिंदा ठीक इसके नीचे होगा। अगले पल yodha अपनी सारी शक्ति बटोर कर Loha पर टूट पड़ा, धाड़। और इस बार Loha लड़खड़ाकर प्रेशर ब्लॉक पर जा गिरा और Loha के हाथ फिर लीवर को ऑन करने में व्यस्त हो गए। शिकार अब जाल के ठीक निकट आ गया, अब समय इस घुंडी को उठाने का। लेकिन उस गुटके को टकराने के लिए Loha का शरीर नहीं उसके हाथ मिले। यह योजना भी फेल होती जा रही। इसका तात्पर्य Loha को किसी भी तरह समाप्त नहीं किया जा सकता, लेकिन लीवर के दबने के साथ ही प्रेशर मशीन ने काम करना शुरू कर दिया। कई टन भारी लोहे का भारी गुटका Loha को कुचलने के तेजी से बढ़ा। अब एक पल बाद इस इसका निशाना फिर हम होंगे यदि हमने अभी कुछ नहीं किया तो। और तड़ाक, अगले पल Loha के घुटने मुड़ते चले गए। yodha ने राहत की सांस ली। कड़ाक, खत्म हो चुका था Loha. yodha ने राहत के आखिर समाप्त ही हो गया दरिंदा। बचाओ yodha बचाओ, वो सनिया और हमारा ढकमानगन। चीते सा झपट्टा yodha सनिया के दुश्मनों पर ताड़ तड़ाक, पीछे हटो दुष्टो, आपने हमारे पवित्र शस्त्र को हाथ लगाया, हम आपके हाथ तोड़ देंगे। पल भर में सभी चेले धराशायी हो गए थे। उस गुरु की जो भीगी बिल्ली बना डुबका हुआ था। चलो yodha मेरे डिस्को डिस्कोथेक चलो, वहाँ वहीं डांस करके कुछ मनोरंजन करेंगे। नहीं देवी, अब हमें आपके साथ कहीं नहीं जाना, हम पहले की तरह किसी मुसीबत में फंसना नहीं चाहते। फिर दोनों हंसते बोलते बाहर की तरफ चल पड़े। समाप्त दोस्तों, अच्छी कहानी थी ये।